हेलो दोस्तों, मेरा नाम है अशोक और आप देख रहे हैं आपका अपना YouTube channel Seed IT Solution, जहां पे आप लोगों को job, part time job, internship, free course और एजुकेशन से जुड़े वीडियो रेगुलर मिलते रहते हैं। दोस्तों, अगर आप अभी कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हो या फिर आपने हाल ही पे अपना ग्रेजुएशन कंप्लीट किया है लेकिन आपके पास जॉब नहीं है, या फिर आप किसी कंपनी में लास्ट कुछ सालों से काम कर रहे हो लेकिन आपकी सैलरी अच्छी नहीं है, आप अपने जॉब के साथ सेटिस्फाई नहीं हो, ऐसे में दोस्तों आपके पास टैलेंट तो काफ़ी है लेकिन आपको अच्छी अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पा रही है, जिसकी वजह से आपके करियर पे बूस्ट नहीं आ पा रहा है, आपका करियर ग्रोथ नहीं हो पा रहा है। ऐसे में आप ये चाहते हो कि आप आगे पोस्ट ग्रेजुएशन करो और आप ये पोस्ट ग्रेजुएशन विदेश से करना चाहते हो, आप विदेश से एमबीए करना चाहते हो या फिर ms करना चाहते हो या फिर कोई और पोस्ट ग्रेजुएशन प्रोग्राम करना चाहते हो, लेकिन इसके लिए पैसों की ज़रूरत है, आपके पास पैसे नहीं है, आपके पास फंड की कमी है। इसके लिए आप लोन भी लेना चाहते हो लेकिन आपको बैंक से लोन नहीं मिल पा रहा है, या फिर दोस्तों आप लोन इसलिए नहीं ले रहे हो क्योंकि वहां पे आपको अच्छा खासा इंटरेस्ट भी पे करना पड़ेगा। तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे JN Tata endowment programme के बारे में। अगर आप एक कॉलेज गोइंग स्टूडेंट हैं दोस्तों तो वीडियो में जरूर लास्ट तक बने रहिएगा, लेकिन इसके पहले हर बार की तरह मेरा आपसे सिर्फ एक ही रिक्वेस्ट होगा कि अगर आपने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब कर दीजिए, इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और telegram चैनल को जरूर ज्वाइन करिएगा दोस्तों, जहां पे आपको जॉब, एजुकेशन, internship और फ्री कोर्स से रिलेटेड रेगुलर अपडेट मिलते रहते हैं। लिंक उसका आपको डिस्क्रिप्शन पे मिल जाएगा दोस्तों। दोस्तों हर साल JN Tata की तरफ से एक scholarship प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जाता है, जिसके माध्यम से ऐसे स्टूडेंट जो विदेश में अपनी पढ़ाई करना चाहते हैं, विदेश से पोस्ट ग्रेजुएशन करना चाहते हैं, वो अप्लाई कर सकते हैं। और अगर आप इसके लिए इसके सेलेक्ट हो जाते हो तो आपको यहाँ पे सत्रह लाख पचास हजार रुपए, सेवनटीन लाख फिफ्टी थाउजेंड रुपए का scholarship भी मिल सकता है। दोस्तों यहाँ पे आपको पचास हजार रुपए ट्रैवलिंग के लिए मिलेगा, जिसे आपको पे नहीं करना है। सात लाख रुपए तक का आपको यहाँ पे गिफ्ट मिल सकता है और दस लाख रुपए आपको यहाँ पे लोन अमाउंट मिल सकता है। क्योंकि ये लोन है दोस्तों तो ऑब्वियस सी बात है इसे आपको पे भी करना होगा। लेकिन यहाँ पे जो आपको लोन मिलने वाला है इसकी सबसे अच्छी बात यह है दोस्तों कि यहाँ पे आपको एक भी रुपए इंटरेस्ट नहीं देना है। अगर आप बैंक से लोन लोगे, बैंक से एजुकेशन लोन लोगे तो आपको वहाँ पे अच्छा खासा ब्याज देना पड़ता है, उसे आपको यहाँ पे नहीं देना होगा। यहाँ पे दोस्तों अगर आप दस लाख रुपए आपको मिलेंगे तो आपको सिर्फ दस लाख रुपए ही पे करना है और इसे पे आपको करना है दोस्तों सात सालों में, यानी आपका जब पोस्ट ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद आपको पाँच साल और मिलेगा जिसमें आपको ये दस लाख रुपए पे करना होगा। हर साल आपको सिर्फ दो लाख रुपए ही पे करना होगा। तो ऑब्वियस सी बात है दोस्तों, अगर आप अच्छे किसी यूनिवर्सिटी से, विदेश के किसी अच्छे यूनिवर्सिटी से पोस्ट ग्रेजुएशन करेंगे तो आपकी सैलरी इतनी अच्छी होगी कि आप इस लोन को एक से दो साल पे ही पे कर दोगे। तो अगर आप इसके लिए अप्लाई करने का सोच रहे हो दोस्तों तो लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। इसमें दोस्तों अगर आप अप्लाई करना चाहते हो तो सात दिसंबर से स्टार्ट हो चुका है रजिस्ट्रेशन, जो एंड हो जाएगा 15 मार्च 2021 को। तो 15 मार्च 2021 के पहले आपको इसके लिए रजिस्टर कर लेना है। अब अगर बात की जाए कि कौन-कौन से लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं, अगर आप दोस्तों अभी final year पे हो, चाहे आप कोई भी डिग्री कर रहे हो तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। अगर आप बीसीए कर रहे हो, बी btech कर रहे हो, अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप हाल ही पे ग्रेजुएट हुए हो तो भी अप्लाई कर सकते हो, या फिर आप कहीं पे जॉब कर रहे हो तो भी आप अप्लाई कर सकते हो। अगर आपकी एज 45 साल से कम है तो आप इसके लिए एलिजिबल हो, आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। लेकिन आपका जो दोस्तों लास्ट परसेंटेज है वो 60% होना चाहिए ग्रेजुएशन में। अगर आपका 60% है तभी आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। दोस्तों अगर आप यहाँ पे अप्लाई करना चाहते हो तो सबसे पहले जो आपको लिंक मिलेगा आपको उस पर क्लिक करना होगा। जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे उसके बाद आपको एक रजिस्ट्रेशन फॉर्म को फिल करना होगा। आप जब रजिस्ट्रेशन फॉर्म को यहाँ पे फिल कर देंगे दोस्तों, उसके बाद आपने जो भी ईमेल आईडी डाला है उस पर एक ओटीपी आएगा। ओटीपी आने में 48 घंटे तक का टाइम लग सकता है। इसके बाद आपको लॉगिन करना होगा और लॉगिन करने के बाद अपने पासवर्ड को चेंज करना होगा। इसके बाद दोस्तों आपको एक फॉर्म को फिल करना होगा जिसमें आपको कुछ डॉक्यूमेंट भी अटैच करने होंगे। अब उस डॉक्यूमेंट पे क्या लिखना है, वो डॉक्यूमेंट क्या होने वाला है, जब आप लिंक पे क्लिक करोगे तो उसका इन्फॉर्मेशन आपके सामने आ जाएगा कि उस डॉक्यूमेंट पे आपको क्या लिखना है। जो बेसिकली पहला डॉक्यूमेंट है दोस्तों, उसमें आपको ये लिखना है कि आपको ये scholarship क्यों मिले और आप आगे करियर पे क्या करना चाहते हो, इस scholarship की आपको क्यों ज़रूरत है। वहीं पे जो दूसरा डॉक्यूमेंट होने वाला है दोस्तों वो होगा लेटर ऑफ रिकमेंडेशन। अगर आप कॉलेज में पढ़ाई कर रहे हो तो आपको कॉलेज के किसी प्रोफेसर को बोलना पड़ेगा कि वो आपको रिकमेंड करे कि आपको ये scholarship मिल पाए। अगर आप जॉब कर रहे हो तो आपको किसी भी मैनेजर से बात करना पड़ेगा कि वो आपको रिकमेंड करे कि आपको ये scholarship मिल पाए। इसके बाद दोस्तों आपका सिलेक्शन प्रोसीजर स्टार्ट होगा और जो सिलेक्शन का प्रोसीजर है उसमें आपको सबसे पहले एक टेस्ट देना पड़ेगा। टेस्ट जब आप दे दोगे उसके बाद आपका यहाँ पे इंटरव्यू होगा। इंटरव्यू ऑनलाइन भी हो सकता है और ऑफलाइन भी हो सकता है। अगर ऑफलाइन इंटरव्यू होगा तो आपको मुंबई जाना पड़ेगा और वहाँ पे आपको इंटरव्यू देना होगा, और अगर ऑनलाइन होगा तो स्काइपी या फिर माइक्रोसॉफ्ट के किसी प्लेटफॉर्म पे ये हो सकता है। इसके बाद दोस्तों फिर फाइनल जो भी इसका रिजल्ट है वो निकाला जाएगा और जो फाइनल रिजल्ट होगा दोस्तों वो उस पर कुछ चीज़ें मैटर करेगी। जो सबसे ज़्यादा है आपका एकेडमिक्स, आपका एकेडमिक्स में कितना परसेंटेज रहा है वो मैटर करेगा। इसके अलावा आपने असेसमेंट में कितना मार्क्स पाया है वो मैटर करेगा। इसके अलावा लेटर ऑफ रिकमेंडेशन आपका कैसा है उस पर भी आपको यहाँ पे पॉइंट्स मिलेंगे। इसके अलावा जो इंटरव्यू हो रहा है उस पर आपको पॉइंट मिलेगा। अगर आपने gre या फिर कोई और एंट्रेंस एग्जाम दिया है तो उसके मार्क्स के बेसिस पे भी आपको यहाँ पे पॉइंट्स मिलेंगे और इन सबको मिला के एक फाइनल पॉइंट मिलेगा और फाइनल पॉइंट बनेगा और उसके बेसिस पे आपको यहाँ पे scholarship ऑफर होगी। तो दोस्तों काफ़ी अच्छी अपॉर्चुनिटी है उन स्टूडेंट के लिए जो आगे विदेश से पढ़ाई करना चाहते हैं और उनके पास फंड का शॉर्टेज है, तो वो इसके लिए ज़रूर अप्लाई करिएगा। तो I hope दोस्तों आपको ये वीडियो पसंद आई होगी, तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा। चैनल को आपने अब तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप इसे सब्सक्राइब करिएगा। telegram चैनल को भी जरूर ज्वाइन करिएगा दोस्तों।
और इस इंफॉर्मेशन को अपने दोस्तों के साथ साथ, खासकर ऐसे दोस्तों के साथ जो काफ़ी टैलेंटेड है लेकिन उनके पास पैसों की कमी है जिसकी वजह से वो पढ़ाई नहीं कर पा रहे हैं, उनके साथ ज़रूर शेयर करिएगा दोस्तों। Thank you.